क्या आपको पता है जब हम गोल गोल घूमते हैं तो हमें चक्कर क्यों आते हैं? तो उससे पहले ये जान लो कि जो आपके ears होते हैं वो आपके बॉडी को बैलेंस करने में हेल्प करते हैं। पर आप सोच रहे होंगे कि जब हम ईयरफोन्स डालते हैं और फिर मूव करते हैं तब भी तो हमारी बॉडी बैलेंस ही होती है, क्योंकि हमारे कान उस समय ब्लॉक होते हैं। तो इससे पता चलता है कि चलने की आवाज का इससे कुछ लेना देना नहीं है। मेन राज तो हमारे कान के अंदर है। आपने अपने 8th या 9th class में पढ़ा होगा कि हमारे ears में 3 पार्ट होते हैं, यानी 3 भाग होते हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर। और इसमें सारा का सारा खेल इनर ईयर का है, क्योंकि इनर ईयर में 3 कैनल्स होती है, जो कि है superior semi circle canal, posterior semi circle canal and lateral semi circle canal. और यही तीनों कैनल में एंडोलिम्फ नाम का लिक्विड मौजूद होता है और इसी के साथ टाइनी हेयर्स भी होते हैं जिन्हें हम सीलिया के नाम से जानते हैं। और जब हमारी बॉडी हिलती है तब हमारी बॉडी के साथ साथ जो हमारे कान में एंडोलिम्फ नामक लिक्विड है वो भी हिलता है, जिसके साथ सेंसिटिव सीलिया हेयर्स भी हिलते हैं। तो उस समय ये सेंसिटिव सीलिया हमारे ब्रेन को मैसेज भेजते हैं कि हमारी बॉडी किस डायरेक्शन में मूव कर रही है, और फिर हमारा ब्रेन हमारे बॉडी पार्ट को मैसेज भेजता है कि हमारी बॉडी उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रही है, और वो हमारी बॉडी को बैलेंस कर लेता है। तो इसे एक एग्जाम्पल समझते हैं। जब हम बस में ट्रेवल करते हैं तब हमारी बॉडी बस की स्पीड से ट्रेवल कर रही होती है, तो मतलब कि जो हमारे कान में लिक्विड है वो भी हिल रहा होता है, और अगर बस एकदम से रुकती है तो हमें झटका लगता है। और इसी प्रोसेस को साइंटिफिक टर्म में इनर्शिया कहते हैं। और ये इसलिए होता है क्योंकि वो लिक्विड हमारी बॉडी को मैसेज भेजता है कि हमारी बॉडी अभी भी मूविंग स्टेट के अंदर है, पर हमारी बॉडी तो असल में रुक गई होती है, इस करके हमें झटका लगता है। और अब बात करते हैं कि जब हम गोल गोल घूमते हैं तो हमें चक्कर क्यों आते हैं। तो इसमें भी इस सीलिया का ही हाथ होता है। मतलब कि जब हम गोल गोल घूमते हैं तब ये एंडोलिम्फ हमारे ब्रेन को मैसेज भेजता है कि हमारी बॉडी घूम रही है, और वही सेम वे में हमारे ब्रेन को इस बार भी लगता है कि हम मूविंग स्टेट के अंदर है, पर असल में हम रुक जाते हैं और लिक्विड उस समय भी घूम ही रहा होता है, तो इस करके हमें चक्कर आने लगते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।